नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है हमारा YouTube channel medicine gk में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम मिर्गी रोग के बारे में बात करेंगे और मिर्गी रोग से हमेशा के लिए छुटकारा पाने के लिए हम कुछ Homoeopathic Medicine के बारे में भी बताएंगे, जिस मेडिसिन को आप उपयोग करते हैं तो मिर्गी जड़ से ख़त्म हो जाएगा, फिर कभी मिर्गी का अटैक नहीं आएगा। मिर्गी रोग पहचानने का लक्षण, दोस्तों इसके बहुत सारे लक्षण हैं, बहुत सारे मिर्गी रोग के लक्षण हैं, जैसे सिर चकरा के आदमी गिर जाता है, उसके बाद लौटने लगता है, हाथ पैर में ऐंठन होने लगती है, दांती लग जाता है, मुंह से फेन आने लगता है, हल्का ब्लड भी आने लगता है, एकदम गुमसुम हो जाता है, वह कुछ सुन नहीं पाता है, नहीं कुछ बोल पाता है, कुछ देर के लिए वह गुम हो जाता है। इसके बाद वह थोड़ा देर के बाद ठीक भी हो जाता है, तो उसकी याद कुछ देर तक लिए नहीं आ पाती है, बहुत देर के बाद उसको कुछ याद आता है, कुछ सुन पाता है। तो देह हाथ ऐंठना, ज़मीन पर लौटने लगना, यह सब मिर्गी आने के लक्षण हैं। बहुत सारे मिर्गी आने का लक्षण है। आपको हम जब दवा बताएंगे तो उसके साथ साथ लक्षण बताएंगे, जिस लक्षण से आपका लक्षण मैच करता है मिर्गी का रोग, जिस लक्षण से मैच करता है उस दवा का उपयोग करें, मिर्गी बहुत जल्द ही ठीक हो जाएगा। दोस्तों पहली दवा है एबिसिंथम क्यू। दोस्तों मिर्गी के हम सभी मरीजों को एबिसिंथम क्यू देते हैं, उसका लक्षण मिलता है या नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी मैं एबिसिंथम क्यू को देते हैं। एबिसिंथम क्यू मिर्गी के लिए बहुत ही अच्छी दवा है। दोस्तों इसके साथ अन्य दवा भी देते हैं जिसके बारे में हम बताएंगे, उससे लक्षण अगर मिलता है तो वो दवा और उसके साथ एबिसिंथम क्यू तो ज़रूर देता हूँ। एबिसिंथम क्यू को 10 बूंद 3 बार आधा कप पानी के साथ पीना है, 10 बूंद 3 बार 50 ग्राम पानी के साथ पीना है। दोस्तों एबिसिंथम क्यू का लक्षण, दोस्तों मिर्गी आने से पहले सिर चकराने लगता है, हाथ पैर कांपने लगता है, उसके आंखों के सामने एक मूर्ति दिखाई देने लगती है, उसे लगता है कि आंख के सामने कोई एक मूर्ति दिखाई देने लगती है, हाथ पैर कांपने लगता है, कान सुनने हो जाता है, हाथ पैर भी सुनने होने लगता है, यह सब मालूम होने उसको एहसास होने लगता है। और उसके बाद हाथ पैर ऐंठने लगता है और दांती लग जाता है, दांत कटकटाने लगता है और हल्का सा जीभ कट जाता है, मुंह से हल्का फेन आने लगता है, हल्का सा ब्लड भी मुंह में आ जाता है। तो यह सब मिर्गी आने का लक्षण है। और उसके साथ साथ वह कुछ देर के लिए कुछ सुन नहीं पाता है, कुछ बोल नहीं पाता है, उसका कुछ याद कुछ याद ही नहीं रहता। तो यह सब मिर्गी आने का लक्षण है और यह सब एबिसिंथम क्यू का लक्षण है। तो एबिसिंथम क्यू को 10 बूंद 3 बार आधा कप पानी में दीजिए। दोस्तों अगली दवा है आर्जेंटम नाइट्रिकम 200। दोस्तों इसका सबसे बड़ा लक्षण है, इसका मरीज हमेशा घबराहट में रहता है, डरते हुए रहता है, डर में रहता है। उसको यह बात का डर लगता है कि अब हम नहीं जी पाएंगे, अब हम मर जाएंगे। उसको यह लगता है कि अब हमको तो मिर्गी रोग हो गया है, अब हम नहीं जी पाएंगे, अब हम मर जाएंगे। तो यह सब घबराहट रहता है, डर रहता है। तो आर्जेंटम नाइट्रिकम 200 को 2-2 बूंद सुबह शाम दें। अगली दवा है कोप्रमेट 200। दोस्तों इसमें हाथ पैर ऐंठने लगता है, अकड़न होने लगता है, तो यह लक्षण दिखाई दे तो कोप्रमेट 200 को 2-2 बूंद सुबह शाम दें। अगली दवा है एग्रीकस। दोस्तों इसमें खास लक्षण है कि मिर्गी बहुत जल्दी जल्दी आ जाता है, हफ्ता में एक बार दो बार आ जाता है मिर्गी का अटैक। ऐसे तो मिर्गी का अटैक 6 महीना साल भर पर आता है, लेकिन इसका लक्षण है कि तुरंत आ जाता है, हफ्ता में एक बार दो बार आ जाता है, बहुत जल्दी जल्दी बार आता है, तो एग्रीकस को दो दो बूंद सुबह शाम दें। दोस्तों अगली दवा है बिफोराना 200। दोस्तों इसमें मिर्गी का अटैक हमेशा नींद में आती है, आदमी सोए हुए रहता है और सोते सोते मिर्गी का अटैक आ जाता है, तो आप कुछ समझ नहीं पाते, कुछ कर नहीं पाते, तो उसको किसी तरह मुंह कर खोले और मुंह में बिफोराना 200 को दो बूंद डाल दे, उसके आधे घंटा बाद फिर डाल दे और एक घंटा बाद फिर डाल दे, तकनीक तुरंत ही मरीज ठीक हो जाता है। उसके बाद आप बिफोराना 200 को दो दो बूंद सुबह शाम दें, मिर्गी बहुत जल्द ही ठीक हो जाएगा। अगली दवा है हायोस्यामस 200। दोस्तों इसमें मिर्गी का खास लक्षण है कि मिर्गी हमेशा सुबह में ही आती है, मिर्गी का अटैक हमेशा मॉर्निंग में ही आती है, तो यह लक्षण दिखाई दे तो हायोस्यामस 200 को दो दो बूंद सुबह शाम दें, मिर्गी बहुत जल्द ही जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों अगली दवा है एस्ट्रामोनियम 200। दोस्तों इसमें एक खास लक्षण है कि जब भी कोई चमकदार या झिकझाक लाइट को देखते हैं तो ब्राइट लाइट को देखता है तो मिर्गी का अटैक आ जाता है, तो इसमें एस्ट्रामोनियम 200 को दो दो बूंद सुबह शाम दें। अगली दवा है सेलेसिया 200। दोस्तों इसमें मिर्गी का खास लक्षण है जब मिर्गी का अटैक आता है तो आदमी गिर जाता है और उसके हाथ पैर में पसीना आ जाए, तो अगर पसीना आ जाए तो सेलेसिया 200 को दो दो बूंद सुबह शाम दें, मिर्गी का अटैक आना बंद हो जाएगा। अगली दवा है सिकुटा 200। दोस्तों इसमें मरीज गिर जाता है और उसका शरीर तीर धनुष के तरह टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, तीन भाग में टेढ़ा मेढ़ा दिखाई देने लगता है, तो ऐसा दिखाई दे तो सिकुटा 200 को दो दो बूंद सुबह शाम दे, मिर्गी का अटैक आना ठीक हो जाएगा। दोस्तों अगली दवा है काली ब्रोम 200। दोस्तों यह महिला के लिए है, फीमेल के लिए है कि उनका मिर्गी अटैक आने से दो दिन पहले पीरियड चालू हो जाता है, मासिक धर्म या महीना का वह चालू हो जाता है और उनको मालूम हो जाता है कि अब मिर्गी का अटैक आने वाला है, तो काली ब्रोम 200 को दो दो बूंद सुबह शाम दे, तो मिर्गी का अटैक आना बंद हो जाएगा। दोस्तों तो इन सभी दवा के बारे में हमने बताया और उसके साथ साथ उसके लक्षण के बारे में भी बताए हैं। तो दोस्तों जो लक्षण आपको मिलता है उस दवा का उपयोग करें और उसके साथ एविसिंथम क्यू का उपयोग करें। किसी भी लक्षण से आपका मिलता है तो उस लक्षण का दवा तो उपयोग करें, उसके साथ साथ एविसिंथम क्यू का उपयोग जरूर करें। एविसिंथम क्यू मिर्गी के लिए बहुत ही अच्छी दवा है, इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा आता है। दोस्तों यह सभी दवा मिर्गी के लिए बहुत ही अच्छी दवा है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Homoeopathic Medicine की जानकारी हमारे चैनल पर मिलती रहेगी, तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।